हेलो दोस्तों, अगर आप कुछ एससे एडविंचर्स की तलास में है, जिससे आप मरते दम तक नहीं भूलना चाहते, तो हम आपके लिए लेकर आए है भारत की एसी पांच जगहर, जहां आप रॉंक टे खड़े कर देने वाली बंजी जंपिंग का लुफ्त उठा सकते कि भारत की ये बंजी जंपिंग एक्टिवित दुनिया भर में मशूर है, और इस सहासिक गतिविधी को जीने के लिए लोग दूर-दूर से यहां आते हैं। अगर आप भी बंजी जंपिंग करने के लिए बहरत एकसाइट हो रहे हैं, तो पहले भारत की इन जगहों के बा आते हैं। आपको यहां पर एक केंटी लेवर प्लेटफोर्म मिलेगा यानि जमीनी स्तर से लगभड 80 मीटर उपर जो इस जगहों को सब्स रोमांच पारिस्थान बनाता है। घबराईये नहीं, यहां के ओर्गेनेजसर आपकी शुरक्षा का पुरा फ्यार रहते हैं। य असरी नमबर पे आत्या है लोनावाला की बंजी जम्पीं। लोनावाला भी भारत के सबसे बड़े एडवेंचर्स पार्कों में से एक होने का दावा करता है। इसके अलावा मुबै और पूने के नस्दीक होने के कारण लोनावाला एक प्रमूख पर येटक स्थाम भी है उपकरण 500 फिट की उचाई पर जुड़ा हुआ है जहां आप कलग बक्चास से 5 मिनित तक के लिए उपर से छोड़ा जाता है। अगर आपका वजन 15 किलोग्राम से ज़्यादा है तो खूश हो जाईए आप इस एक्टिविटी के लिए एकदम परफेक्ट हैं। साथी यहा बंजी जंपिंग की फीजर 1500 रुटे प्रतियक्ति है। तीसरे नंबर पे आता है बैंगलोरों में बंजी जंपिंग। जब भारत में नोन फिक्स्ट बंजी जंपिंग की बात आती है तो बैंगलोर में ओजोन एडवेंचर स्टार्ट में सबसे उपर आता है। यहां एक्टिविटी के आयो जन करता है। ओजोन एडवेंचर्स में 18 से लेकर 60 वर्ष के आयो वर्ग के लोग इस एक्टिविटी में शामिल हो सकते हैं। प्रति व्यक्ति बंजी जंपिंग की फीज 400 रुपे है। चोथे नंबर पे आते हैं गोवा की बंजी जंपिंग। अग प्रति व्यक्ति फीज 500 रुपे है। बंजी जंपिंग एक्टिविटी सुबह 8 बजे से साम 6 बजे तक करवाई जाती है। पांचवे नंबर पे हैं दिल्ही में बंजी जंपिंग। जब दिल्ही में बंजी जंपिंग के लिए जग हैं तो दूसरी जग हो और क्यो जब भी आप कुछ एडवेंचर्स करने का मन करें तो आप दिल्ही के वंडर लिस्ट में चाह सकते हैं। आपको बतादे यहां का स्टाफ जर्मनी शे प्रसिक्षी थे और आपकी हर सुरक्षा का ध्यान रगता है। बंजी जंपिंग साइट की उचा 130 फीट है। इस गती में 14 से 50 वर्ष की आयू का कोई भी व्यक्ति भाग ले सकता है। बंजी जंपिंग करने के बाद आपको यहां से टीशट और कैप गिफ्ट में मिलती है। तो दोस्तों इन जगह को लेकर आपके मन में कुछ भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट में जरूर बताइए। और सा झाल